पारब प्रक्रेशिंग करने जो है जाते हैं जॉनपूर और सम्वार के थे हमारे यहां बंधीर आता है इतने भी आपारी चोटे-बडे सब लोग जो पर्चेशिंग बाहर माल करते हैं और यहां से घड़े थे वो लोग जो जॉनपूर जॉनपूर में अपनी गारी जो है एक प्लसर था जो है और उसी को जो तेक करके दो लोग जो हिलमेट लगाए तो उन्होंने सखा करके तीके बोली मार जी जी बताएं जलालपूर में खटना हुई है उसमें एक मौत होगी सुनार की और इसमें एक टाइम वहां पर क्या इस्तिती है और इस कैसे हैंडिल क में बताया आ रहे थे और रिल्वेस्टेशन से घर पहुंचने के बीच में बदमासो दोरा इनको चेज करके गोली मार दी गई और इनका थैला जो है वो ले गया है परिजनों के दोरा जो तहरीर दी गई है उस पर फाई यार पंजी कृत की गई है और इसमें घटना के अन जा रही है जाम को शिगरी खुलवा लिया जाएगा और घटना का भी बहुत जल्दी ही अनावरन कर लिया जाएगा सर इसमें एक सामने ये बात आ रही है कि क्या कोई रंजिस में हत्या हुई है या वाकई में लूट हुई है अब विस्तित पूष्टाज परिजनों से जानकारी करने के बाद ही सामने आ सकेगी चूकि अभी पंचायत नामा पोस्टमार्टम की कारवाई की जा रही है और परिजन भी शोकाकुल है तो इस बारे में अभी पूष्टाज संभो नहीं है जल्दी है पूष्टाज करके और अंतिम निशकर्ज पर पहुँचेंगे अंबेटकर नगर जिले के जलाल पूर्थाना छेतर में देर रात एक सुनार जो जौन पूर से व्यापार करके लोट रहा था उसकी अग्यात लोगों ने गोली मार कर हत्या कर दी हलाकि इस पूरे मामले में पूलिस छानबीन कर रही है घटना के दौरान वहाँ पर तीन लोग उस मोटर सैकल पर सवार थे जिसमें दो लोग उसके घर के ही थे और एक मृतक है फिलाल पुलिस इस समय वहाँ पर जाच कर रही है उनके परिजनों से पूस्ताच कर रही है साथी आक्रोशित जो व्यापारी है जलालपूर में इस समय वहाँ पर जाम लगाये हुए हैं और वरिष्ट अधिकारी मौके पर पहुच चुके हैं